हम स्टार्ट करते हैं जो एनिमल हस्बेंड्री एंड डेयरिंग जो डिपार्टमेंट होता है वो livestock census release करता है। तो अभी जो करेंटली हमारे पास है ट्वेंटी livestock census है तो इसकी यहाँ पे जो समरी है वो समरी को मैं यहाँ पे पूरा आपके सामने डिस्कस करने वाली हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो अभी एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से मुझे जो इंपॉर्टेंट लग रहा है वो वो मैं आपसे डिस्कस कर रही हूँ। तो आप एक पेन कॉपी लेके बैठे और जो जो मेन मेन पॉइंट है उसको अपने कॉपी में नोट डाउन कर लेना। ज़्यादा डाटा हमें नहीं याद करना है, ज़्यादा रटना नहीं, मेन मेन जो स्पेसिफिक पॉइंट है जो एग्जाम के हिसाब से लग रहे हैं कि आ सकते उन्हीं को हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे, ठीक है। <coughs> तो ठीक है, हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो ट्वेंटी livestock census है उसमें टोटल livestock पॉपुलेशन जो हुआ है इंक्रीज, जो अभी इसके पहले 2012 में हुआ था, है ना, उसके बाद अभी जो दो हज़ार उन्नीस में जो livestock census हुआ था उसमें जो total livestock population increase हुआ है वो 4.6% इंक्रीज हुआ है। और अभी कितना वर्तमान में है टोटल livestock, तो five three five point seven eight million, मतलब five thirty five point seven eight million population है अपने पास में, है ना। तो अपने को मेन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो यही है कि कितनी पॉपुलेशन है, five thirty five point seven eight million, कितना इंक्रीज हुआ है तो 4.6% इंक्रीज हुआ है। Then livestock के अलावा अगर अपन से पूछे सिर्फ बोवाइन पॉपुलेशन कितनी है, बोवाइन में क्या क्या चीज आती है, कैटल, बफेलो, बोवाइन की हम लोग बात करते हैं, कैटल, बफेलो, मिथुन और याक, ये अपने पास में बोवाइन पॉपुलेशन की हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये होती है three zero two point seven nine million है और इनमें सिर्फ वन परसेंट इंक्रीज हुआ है। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। अगर वो पूछे बोवाइन पॉपुलेशन तो three zero two point seven nine million है, बट अगर वो पूछे total livestock population then five thirty five point seven eight million है। Then हम लोग यहाँ पे बात करते हैं टोटल एक, एक कैटल, टोटल कैटल, कैटल के अंतर्गत दूसरी चीजें भी आती है, मतलब बुल भी इसमें आ जाएगा, पर फीमेल कैटल की पॉपुलेशन कितनी है, one forty five point one two million है, जबकि ओवरऑल कैटल 192.49 मिलियन है, ठीक है। Then इसमें इंक्रीज हुआ है पॉइंट एट परसेंट और इसमें हुआ है एटीन परसेंट इंक्रीज हुआ है। तो यहाँ पे आपको मेन पॉइंट बस इतना याद रखना है कि दो तीन चीज़ें वो, क्योंकि मेन फोकस क्या होता है, कैटल के ऊपर फोकस होता है, तो ये चीज़ आपको याद ही करना है कि टोटल livestock पॉपुलेशन कितनी five thirty five point seven eight, और इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। मैं बार बार कह रही हूँ टोटल बोवाइन पॉपुलेशन अलग चीज़ है, टोटल livestock पॉपुलेशन अलग चीज़ है, ठीक है। Then इसमें कितना इंक्रीज हुआ है, इस चीज़ को आपको याद कर लेना है। Then हम लोग ये पॉइंट को यहाँ से यहाँ पे आ जाओ, the following are the key results of the twenty livestock census में जो मेन मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है हम उसको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Then ये जो पहले हमने डिस्कस करा है क्या चीज़ है यहाँ पे देखिए कि total livestock population five thirty thirty five point seven eight million और इंक्रीज कितना हुआ है, फोर पॉइंट सिक्स परसेंट हुआ है। Then total bovine population, तो बोवाइन पॉपुलेशन में क्या चीज़ें हैं, कैटल, बफेलो, मिथुन और याक, ये कितना है, three zero two point seven nine million है। इसमें कितना इंक्रीज हुआ है, वन परसेंट हुआ है। आप ऐसा करिए एक चार्ट बना लीजिए, उसमें बस इतना लगिए टोटल livestock पॉपुलेशन इतना है, इतना इंक्रीज हुआ है, बोवाइन पॉपुलेशन इतना है, इतना इंक्रीज हुआ है। वैसे टोटल कैटल की बात करें तो ओवरऑल टोटल कैटल जो कितनी है 192 मिलियन है, ठीक है, और पॉइंट एट परसेंट इंक्रीज हुआ है। जबकि फीमेल कैटल की बात करते हैं, काउ की बात करें स्पेशली यहाँ पे बुल को हटा दिया है तो 145 मिलियन। आप अप्रोक्सीमेट भी याद कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि पॉइंट के नंबर याद करना, इतना ज़्यादा एकदम क्लोज नहीं आता है ऑप्शंस, वो इतना अगर 145 भी है तो ठीक है, मतलब वो हो जाता है। इसमें 18% इंक्रीज हुआ, तो आप यहाँ पे समझ रहे हो कि एक क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि मतलब इन, इसमें से किसमें सबसे ज़्यादा इंक्रीज हुआ है, female cattle population, overall cattle population, total livestock population या फिर टोटल बोवाइन पॉपुलेशन, इनमें से किस किसमें सबसे ज़्यादा इंक्रीमेंट देखने को मिला है। तो टोटल यहाँ पे आपको ये बात ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा जो दिख रहा है आपको एटीन परसेंट इंक्रीमेंट किसमें दिख रहा है, इंक्रीज दिख रहा है अपने को टोटल फीमेल कैटल पॉपुलेशन में, ठीक है। देन आगे हम लोग यहाँ पे बात करते हैं एग्जॉटिक एंड जो क्रॉसब्रीड इंडिजिनस के बारे में है, तो ये इतना ज़्यादा नहीं है, बट हाँ थोड़ा सा अप्रोक्सीमेट डाटा याद कर सकते हो कि जो अपने पास में जो एग्जॉटिक और क्रॉसब्रीड जो है वो कितने 50 मिलियन है, जबकि अपने पास में नॉन डिस्क्रिप्ट ब्रीड जो है इंडिजिनस की बात करते हैं 142 मिलियन, यहाँ पे क्लियर दिख नहीं रहा है, यहाँ पे कितना है 142, 142 है, ठीक है, 142 मिलियन, ये देखो ऊपर यहाँ पे दिया हुआ ये पॉइंट है, ठीक है, तो ये मिलियन है, बस 50 मिलियन याद कर लो, 142 मिलियन याद कर लो, ठीक है। तो इसको मैं फटाफट रिवाइज करवा देती हूँ, फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे क्या है कि सबसे फर्स्ट पॉइंट है कि टोटल कैटल पॉपुलेशन कितनी है, 535 मिलियन याद कर लो। Then increment 4.6%, total bovine population कितनी है, तो बोवाइन में क्या है, कैटल, बफेलो, मिथुन, याक, ओवरऑल 302 मिलियन है। Then increment only 1% है। Total number of cattle, overall cattle की बात करें इसमें बुल भी इंक्लूड हो रहा है, तो ये 192 मिलियन है। Then increment only 0.8% है, जबकि फीमेल कैटल पॉपुलेशन 145 मिलियन है, इसमें 18% इंक्रीमेंट हुआ है। देन एग्जॉटिक कैटल और जो क्रॉसब्रीड है वो सिर्फ 50 मिलियन है, जबकि इंडिजिनियस और नॉन डिस्क्रिप्ट की बात करते हैं तो 142 मिलियन है। ओके, देन आगे चलते हैं अपन लोग। आगे है हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अब ये इतना ज़्यादा नहीं, ये पॉइंट आप मत छोड़ दीजिए क्योंकि इतना मुझे नहीं लगता कि इतना दिक्कत, इतना ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत है, ये चीज़ें इतना स्किप करिए, है ना। ये पॉइंट बफेलो का थोड़ा देख लीजिए कि total buffalo in the country 109 million है। बफेलो कितनी है, 109 मिलियन है, 1% इसमें इंक्रीमेंट हुआ है, ठीक है। और ये पॉइंट भी ठीक इतना नहीं है दिक्कत। शीप, शीप 74 मिलियन थे, इसमें 14% इंक्रीमेंट हुआ है। देन गोट पॉपुलेशन कितनी है, 148 मिलियन है, 10% इंक्रीमेंट इसमें हुआ है। Then pig population 9 million है, 12% इंक्रीमेंट हुआ है, है ना। अ, ये पॉइंट भी इतना इंपॉर्टेंट है। टोटल पोल्ट्री पॉपुलेशन जो है 851 मिलियन है, काफी सबसे ज्यादा 851 मिलियन अपने पास में, उसमें 60% का इंक्रीमेंट हुआ है।
देन ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, कमर्शियल पोल्ट्री भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो ये जो जो मैंने पॉइंट यहाँ पे बताए हैं यहाँ पे, ठीक है, बस उन्हीं उन्हीं पॉइंट को आपको थोड़ा फोकस करके इसको पढ़ना है, बस इससे ज़्यादा नहीं कुछ चीज़ें आएगी आपको, है ना। इतना भी है तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये और कुछ बेसिक है जो आपको रिफ्रेशर में भी मिल जाएगा कि फर्स्ट livestockcensus कब हुई थी, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ उन्नीस के समय हुई थी, है ना। तो और अभी जो हुई है लेटेस्ट बीस ट्वेंटी livestockcensus है, और उसको करवाता कौन है, D A D F, department of animal, animal husbandry dairying and fishery department करवाता है। ये स्टैटिक डाटा तो आपको रिफ्रेशर में भी मिल जाएगा, बट कुछ, अ, अपने ये करेंट का डाटा था वो मैंने आपसे शेयर करा है, ठीक है। ये चीज़ें आप देख लीजिए एक बार, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए लगे तो, और इसको आपको एक बार छोटा सा ऐसा चार्ट एक, एक पेज में भी नहीं लगेगा, इसको शॉर्ट बना के आप इसको कवर कर लीजिएगा, ओके, ठीक है, ओके, थैंक यू।